यह श्रृंखला सर्व आत्माओं के पिता परमात्मा शिव के द्वारा उच्चारित महावाक्यों के संकलन पर आधारित है।
Omshanti. अमूल्य रत्न में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। कहते हैं नजरें बदलो तो नज़ारे स्वतः बदल जाते हैं, और यदि हम संपूर्ण सृष्टि को बदलना चाहते हैं तो उससे पहले हमें स्व प्रति, स्व के दृष्टिकोण को एवं सर्व के प्रति अपने दृष्टिकोण को बदलना बहुत ज़रूरी है। और सर्वोत्तम दृष्टिकोण है ईश्वरीय दृष्टिकोण। आज ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा हम ईश्वरीय दृष्टिकोण को जानेंगे, समझेंगे और हम कैसे उसे अपने जीवन में अपनाएं उस विधि को भी समझेंगे। और इसके लिए हमेशा की तरह हमारे मध्य हैं प्रजापिता Brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय के वरिष्ठ राजयोगी शिक्षक आदरणीय राजू भाई साहब। भाई साहब, आपका आज के एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। भाई साहब, आज हम बात करेंगे 6 अगस्त 1970 के महावाक्यों के बारे में और इसका टॉपिक है दृष्टि से सृष्टि की रचना। भाई साहब, बिल्कुल स्टार्टिंग में परमात्मा कहते हैं कि एक कहावत है कि दृष्टि से सृष्टि बनेगी, ऐसी दृष्टि जिससे सृष्टि बदल जाए, ऐसी दृष्टि में दिव्यता अनुभव करते हो। दृष्टि धोखा भी देती और दृष्टि पतितों को पावन भी करती। दृष्टि बदलने से सृष्टि बदल जाती है। तो दृष्टि कहाँ तक बदलनी है, क्या बदलनी है? आत्मिक दृष्टि, दिव्य दृष्टि और अलौकिक दृष्टि बनी है। भाई साहब, ये जो तीन प्रकार की दृष्टि परमात्मा ने बताई है, इन्हें थोड़ा स्पष्ट करें।
वास्तव में इस शरीर के अंदर सबसे महत्वपूर्ण इन आँखों का, इस दृष्टि का स्थान है।
जी। जी।
कहते हैं अगर नयन नहीं तो जहान नहीं।
जी।
तो परमात्मा हम सबको इसके महत्व के विषय में बताते हैं कि जैसी जैसी आपकी दृष्टि है, अंदर की आंतरिक भावनाएं हैं, क्योंकि दृष्टि तो एक स्थूल नेत्र है, लेकिन उसके पीछे छिपी हुई जो हमारी मनोवृत्तियां हैं, जिसको हम दृष्टिकोण कहते हैं, तो दृष्टि से दृष्टिकोण का पता चलता है।
जी। हाँ जी। जी। हाँ जी।
तो कई बार ये दृष्टि कहीं कोई चीज़ देखते हैं तो धोखा भी मिल जाता है, और कई बार हम उसको उसी नज़र से देखते हैं तो उसमें हमको फ़ायदे भी होते हैं।
हम्म। जी।
तो परमात्मा हमारी दृष्टि को बहुत दिव्य बनाना चाहते हैं, पवित्र बनाना चाहते हैं, क्योंकि सृष्टि को पवित्र बनाना है।
जी।
तो जब हम सबकी दृष्टि में परिवर्तन आएगा, पहला परिवर्तन जो आज हम सब समझ रहे थे हम देह हैं।
तो परमात्मा ने हम सबको आत्मा का ज्ञान दे करके देही बनाया कि आत्मा को देखने का अभ्यास करो, आत्मिक दृष्टि बनाओ।
जी।
तो जितनी आत्मिक दृष्टि बनती जाएगी उतनी हर आत्मा के प्रति एक स्नेह की, अपनेपन की, भाई भाई की भावना जागृत होगी।
जी।
तो पहला दृष्टि का परिवर्तन है कि देह को देखने की बजाय हम आत्मा को देखने का अभ्यास करें।
जी।
और जब आत्मिक दृष्टि बनती है तो उसमें दिव्यता, पवित्रता आती जाती है, क्योंकि आत्मा भाई भाई है, उसके अंदर जब दैहिक संस्कार ही नहीं है तो विकारों की उत्पत्ति कैसे होगी।
जी।
इसलिए पहला ही पाठ परमात्मा ने हम सबको यही पढ़ाया कि आत्मा को अगर पवित्र, शुद्ध, दिव्यता संपन्न बनाना है तो आत्मिक स्थिति में रह करके आत्मिक दृष्टि का अभ्यास करो। एक दूसरे से जब मिलते हो, बात करते हो, तो उसके भ्रकुटी के बीच में आत्मा को देखो, शरीर को नहीं देखो, क्योंकि कर्म करने वाली, बोलने वाली, देखने वाली, भावनाओं को व्यक्त करने वाली शक्ति आत्मा है।
हम्म। जी।
इन शरीर, इस शरीर के द्वारा, इन आँखों के द्वारा वो हमें अपना अनुभव कराती है।
जी।
तो जब हम आत्मिक स्थिति का अभ्यास करने लगते हैं तो दिव्यता आती जाती है, और जितनी दिव्यता आती है उतना हम अलौकिकता का अनुभव करते हैं। दृष्टि में अलौकिकता माना न्यारापन आ जाता है।
जी।
जो लोगों की दृष्टि है, जैसी उनकी भावनाएं होती हैं, जैसा उनका अंदर का दृष्टिकोण होता है, वैसे उनकी दृष्टि से दिखाई देता है।
जी।
जैसे अगर किसी के प्रति हमारे अंदर नफरत है तो जब कोई सामने आएगा तो उसकी दृष्टि से वाइब्रेशन आएंगे, उसका देखने का जो नज़रिया होगा वही गलत फील होगा, महसूस होगा सामने वाले को।
हम्म।
अगर किसी के अंदर क्रोध है, गुस्सा है और वो सामने आता है तो उसके नयन बता देते हैं कि इसका अंदर का भाव जो है बहुत अंदर से क्रोधित है, भरा हुआ है, नयनों से ही पता चलता है।
जी। जी। हम्म हम्म। जी।
बोलेगा पीछे, वाणी बाद में निकलेगी, लेकिन पहले सामने आते हैं उसकी दृष्टि से अंदर की भावनाओं का, अंदर की वृत्तियों का पता चलता है।
हम्म। जी।
इसलिए परमात्मा हम सबके दृष्टि का ही परिवर्तन करते हैं। सबसे पहले परमात्मा हम सबको कहते हैं, बच्चे ये नैनों का बहुत बड़ा हॉस्पिटल है। सबसे पहले यहाँ पर नैनों का ही ऑपरेशन किया जाता है, दृष्टि का ऑपरेशन किया जाता है।
जी।
ये हमें बताया जाता है कि आप ये देह नहीं हो और जिनके संबंध संपर्क में आ रहे हो वो भी देहधारी नहीं है, वो आत्मा है। और आत्मिक भान में रहो, आत्मा देख करके व्यवहार करो तो आपके विचार शुद्ध और पवित्र हो जाएंगे।
हम्म।
परमात्मा इस पूरी सृष्टि को पवित्र बनाने के लिए आते हैं, वो पतित पावन है। तो पतित पावन परमात्मा इस पावन पतित सृष्टि को पावन में परिवर्तन कर रहे हैं, लेकिन उसकी विधि यही है, जो सृष्टि रंगमंच पर पार्ट बजाने वाली आत्माएं हैं वो पवित्र बने, और उस पवित्रता का आधार है दृष्टि का परिवर्तन।
जी। हम्म।
तो इसलिए हम सबको दृष्टि परिवर्तन के विषय में परमात्मा की शिक्षाएं मिल रही हैं।
हम्म। बिल्कुल भाई साहब, दृश्य कोई भी हो लेकिन जो हमारी दृष्टि है वो मैटर करती है।
जी।
आसपास अगर देखें तो दृश्य तो बहुत वैरायटी नज़र आते हैं और कलयुग में तो दृश्य ऐसे नज़र आते हैं कि इंसान जिसे देखना ना भी चाहे तो भी सामने आ जाते हैं।
लेकिन हम लोग अभ्यास ये करते हैं कि भले हमको कोई ऐसा दृश्य दिखाई दे, लेकिन उस पर चिंतन न चले, जैसे हम देखते भी नहीं देख रहे हैं, ये अभ्यास करते हैं।
हम्म। जी। जी।
क्योंकि योगी आत्माएं अगर कोई चीज़, कोई ऐसा दृश्य आया, मान लो कोई अश्लील चित्र हमारे सामने आ गया, हम उस पर एक टिक होकर के ऐसे नज़र गड़ा के देखेंगे तो माना हमारी मनोवृत्तियां अंदर से गलत हैं, इसलिए बार बार उसको देखने की दिल हो रही है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
परमात्मा हमारी मनोवृत्तियों को भी शुद्ध साफ बनाना चाहते हैं, इसलिए कोई भी ऐसा दृश्य आए जैसे हम देख ही नहीं रहे।
जी। हम्म।
दुनिया के अंदर तो अश्लीलता है, विकारी लोग हैं, विकारी भावनाएं हैं, और हर जगह पर कुछ न कुछ गलत आपको दिखाई देगा, इसलिए देखते हुए भी ना देखना।
जी। बिल्कुल। हम्म।
योगी लोग ऐसा अभ्यास करते हैं।
बिल्कुल भाई साहब, आगे चलकर परमात्मा कहते हैं कि जिस दृष्टि में अर्थात नैनों में खराबी होती है तो एक समय दो चीज़ें दिखाई पड़ती हैं। ऐसे ही दृष्टि पूर्ण नहीं बदली है तो यहाँ भी दो चीज़ें दिखाई पड़ती हैं, देही और देह। कभी वह कभी वह, ऐसे होता है। कभी देह को देखते हैं कभी देही को। जब नैन ठीक होते हैं तो जो चीज़ जैसी होती है वैसे ही यथार्थ रूप में दिखाई पड़ता है। ऐसे ही यह दृष्टि भी जब बदल जाती है तो जो यथार्थ रूप है वही दिखाई पड़ता है, और यथार्थ रूप है देही न कि देह। जो यथार्थ रूप है वह दिखाई दे, इससे समझो कि दृष्टि ठीक है।
बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आजकल जितनी आयु बढ़ती जाती है तो आँखों की प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं, और स्थूल में भी जब कईयों को इन्हीं नज़र से डबल चीज़ें दिखाई देने लगती हैं तो बहुत परेशान होता है वो।
जी। हम्म। हम्म।
कभी कुछ दिखाई दे रहा है, कभी कुछ दिखाई दे रहा है, एक में भी दो चीज़ें दिखाई देने लगती हैं।
हम्म।
तो परमात्मा कहता है ये नैनों की खराबी है, उसका ऑपरेशन करना पड़ता है, उसके लिए उसकी उस प्रकार की दवाई करनी पड़ती है, ट्रीटमेंट होती है।
जी। हम्म।
आप बच्चे भी जब किसी से मिलते हो, बात करते हो, तो आपको क्या एक जैसा दिखाई देता है, आत्मा ही दिखाई देती है, या अभी अभी आत्मा को देख रहे हैं, अभी अभी शरीर को देख रहे हैं?
हम्म।
अगर दो चीज़ें दिखाई दे रही, माना आपकी आंखों में डिफेक्ट है कुछ, उनका ऑपरेशन करो पहले, उसको शुद्ध बनाओ।
हम्म।
तो परमात्मा हम सबको एक साधारण लौकिक बात को भी अलौकिकता में बदल करके बहुत सुंदर शिक्षा दे रहे हैं कि आंखें अगर शुद्ध हैं, पवित्र हैं, तो देखने का नज़रिया ऐसा होगा कि हम आत्मा को देख करके ही बात करेंगे।
कभी आत्म अभिमानी स्थिति बन गई, कभी देहमान में आ गए, कभी उसकी सुंदरता पर, कभी रूप रंग पर आकर्षित हो गए। तो जैसे हम, हमारी दृष्टि में दो बातें आ रही हैं, तो चेक करना चाहिए, और अगर है कुछ तो उसको शुद्ध करने के लिए अपने आप से बातें करें, और अगर नहीं क्लियर हो पा रहे हैं तो सुप्रीम सर्जन परमात्मा है और उनके नायब सर्जन बहुत सारे निमित्त बने हुए हैं।
जी। जी। जी।
किसी से भी बात करके अपनी दृष्टि को शुद्ध बनाने का प्रयास करना चाहिए।
जी जी जी। फिर सब परमात्मा कहते हैं दृष्टि के ऊपर बहुत ध्यान रखना है। दृष्टि बदल गई तो कब धोखा नहीं देगी। साक्षात्कार दृष्टि से ही करेंगे और एक एक की दृष्टि में अपने यथार्थ रूप और यथार्थ घर तथा यथार्थ राजधानी देखेंगे। इतनी दृष्टि में पावर है। अगर यथार्थ दृष्टि है तो तो सदैव अपने को चेक करो कि अभी कोई भी सामने आए तो मेरी दृष्टि द्वारा क्या साक्षात्कार करेंगे।
जितना हमारी मनोवृत्तियों के अंदर ये तीनों स्मृतियाँ रहती हैं, अपने स्वरूप की स्मृति सबसे पहली है, मैं एक आत्मा हूँ, इसका चिंतन, तो ये वृत्ति शुद्ध होती जाती है।
जी।
और सामने वाली आत्मा जब आएगी तो जिसने जितना अभ्यास किया है आत्मिक स्थिति का, पहले तो उसको आत्मा का भान आएगा कि ये देह नहीं है, ये तो एक अलग शक्ति है। और जब आत्मिक स्थिति हमारी बन गई तो सामने वाले को जो हमारी वृत्तियों में चल रहा है कि मुझे अभी घर जाना है, कि नई राजधानी में आना है, तो वो तीनों चीज़ें, अपना स्वरूप, अपना घर, अपने आने वाली दुनिया, उन तीनों का हम साक्षात्कार दृष्टि से करा सकते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन बहुत काल से इन स्मृतियों में रहना होगा। ऐसे नहीं सामने वाले को घर की स्मृति आ जाएगी हमको देख करके।
जी।
घर परम परम धाम जहाँ से हम आत्माएं आई हैं वो हमारा असली घर है, और हमको देख करके घर की स्मृति आए तो उसके लिए हमारी मनोवृत्तियों में बहुत वैराग्य चाहिए।
जी।
जब हम बहुत न्यारे प्यारे होकर के इस दृष्टि से किसी को देखेंगे तो उसको लगेगा अब घर जाने का समय आ गया है।
हम्म।
और घर जाएंगे तो घर में बैठना नहीं है, इस सृष्टि नाटक पर फिर से पाठ बजाने आना है, कहाँ आना है।
हम्म। हम्म।
तो वो भी परमात्मा ने ज्ञान दिया है कि जब आत्मा घर जाती है तो परमधाम में थोड़ा समय विश्राम करती और फिर आकर के नया पाठ बजाती है।
हम्म।
जिसको राजधानी को हो, सतयुग को हो, तो उस सतयुगी दुनिया का भी साक्षात्कार हो, क्योंकि हम उसको बना रहे हैं, उसमें चलने के लिए हमारा पूरा पुरुषार्थ चल रहा है।
जी।
वो दैवी गुण हम दैवी लक्षण धारण कर रहे हैं। जब कोई इतनी बड़ी पढ़ाई करते हैं, इतने स्टूडेंट्स एक जगह एक लक्ष्य लेकर के पढ़ते हैं, तो ज़रूर उनके पीछे कोई एम ऑब्जेक्ट होती है, कोई लक्ष्य होता है।
जी जी।
तो सभी का एक ही लक्ष्य है, जो Rajyoga का अभ्यास करते हैं कि वो हम सब मनुष्य आत्माएं पुरुषार्थ करके दिव्य गुणों को धारण करके देवपद प्राप्त करेंगी।
जी।
और जब देवता की स्थिति हम सबकी बनेगी, दिव्यता संपन्न, तो इस सृष्टि को परिवर्तन होना ही पड़ेगा। उनके लिए परमात्मा को नई सृष्टि बनानी ही पड़ेगी।
जी।
तो नई सृष्टि जो आने वाली है उसकी तैयारी है ये। इसलिए परमात्मा कहते हैं बच्चे तुम अपनी दृष्टि का परिवर्तन कर लो, और दृष्टि बदल जाएगी तो सतयुग आ जाएगा।
हम्म। बिल्कुल भाई साहब। वैसे भी भाई साहब दुनिया में देखते हैं कि जो हमारे मन में चलता है वो सारे भाव हमारे नैनों से नज़र आते हैं। कोई गुस्से में होता है तो भी पता चल जाता है, कोई दुखी होता है या सुखी होता है, खुश होता है तो भी उसके नैनों से पता चल जाता है।
झलकता है, सब कुछ दिखाई देता है।
हम्म। और कोई चीज़ यदि हम बहुत ही समय से अभ्यास कर रहे हैं तो वो भी हमारे नैनों से दिखाई दे तो परमात्मा शायद उसी दृष्टि को एक अलग तरीके से प्रयोग करना चाहते हैं। इसी से संबंधित भाई साहब परमात्मा कहते हैं कि जो आपकी वृत्ति में होगा वैसा अन्य आपकी दृष्टि से देखेंगे। अगर वृत्ति देह अभिमान की है, चंचल है, तो आपकी दृष्टि से साक्षात्कार भी ऐसा ही होगा। औरों की भी दृष्टि वृत्ति चंचल होगी, यथार्थ साक्षात्कार कर नहीं सकेंगे।
क्योंकि अगर हमारे अंदर ही कोई ऐसे गलत संकल्प चल रहे हैं, देह अभिमान वाले संकल्प चल रहे हैं, तो सामने वाले को भी, जिसके सामने हम जाएंगे तो हमारे वाइब्रेशन, क्योंकि अंदर की वृत्तियां, अंदर की भावनाओं का जो आभा मंडल बनता है, जब कोई सामने आता है तो वही उसको अनुभव होने लगता है।
जी।
तो कईयों के सामने जाते ही, जैसे आजकल दुनिया में भी कोई अगर अश्लील चित्र होते हैं, आजकल के फैशन वाले चित्र को हम देखते हैं, तो जाने से वृत्तियों में कुछ चंचलता आती है।
हम्म।
और अगर उसी जगह पर वैसे ही सजी सजाई मूर्ति कोई देवी की, देवता की रखी है, तो वृत्तियाँ चेंज हो जाती हैं।
हम्म। जी।
है फोटो ही, दोनों ही फोटो ही हैं और एक जैसी हैं, लेकिन एक दिव्यता से संपन्न है, उसके आभा मंडल में वो आकर्षण है purity की, और एक के अंदर फुल बॉडी कॉन्शियस वाली आकर्षण है।
जी। जी।
तो वो दोनों को देखने से सामने वाले व्यक्ति के मनोभाव चेंज हो जाते हैं।
जी।
तो परमात्मा हम सबको कहते हैं, अगर तुमने चैतन्य में, वो तो फोटो के आगे गए, चैतन्य में अगर आप बहुत पवित्र शुद्ध संकल्पों में रह रहे हैं तो सामने वाली आत्मा के भी विचार चेंज हो जाएंगे।
जी।
और अगर आपकी वृत्ति में चंचलता है, आपकी वृत्ति के अंदर ये विकारी संकल्प चल रहे हैं, तो सामने वाली आत्मा भी आकर के आपको देखते ही वैसे ही चंचल संकल्प करने लगेगी।
हम्म। इसीलिए दुनिया में भी अगर हम बहुत सारी नेगेटिविटी से बचना चाहते हैं तो अपने आप को प्रोटेक्ट करने का भी एक साधन है कि हम खुद ही पहले अपने प्रति और दूसरों के प्रति अपने दृष्टिकोण को बदलें।
इसलिए परमात्मा एक बहुत ऊंचा सम्मान देते हैं इसके लिए कि अगर आप कहीं भी जाते हो तो समझो मेरे साथ परमात्मा शिव कंबाइंड है और उसके साथ साथ मैं जा रहा हूँ, वो पतित पावन है और वो मेरे साथ है।
जी। जी। हम्म।
तो बहनों को कहता है तुम अपने आप को समझो मैं शिव शक्ति हूँ, और भाइयों को कहता है तुम्हारे साथ पांडव पति परमात्मा है, तो जहाँ पर भी जाओ मैं विजयी पांडव हूँ।
जी। हम्म।
उस कंबाइंड स्वरूप में अगर रहोगे तो आपकी स्मृति से, आपके आभा मंडल से लोगों की वृत्तियाँ चेंज हो जाएंगी। लेकिन बहुत ऊंचे सम्मान में जाना पड़ेगा।
हम्म।
कलयुग के वातावरण में सेफ्टी का बड़ा अच्छा साधन भी है और सेवा का भी बड़ा अच्छा साधन है।
जी जी जी, बहुत सुंदर है सब। परमात्मा कहते हैं कि सृष्टि न बदलने का कारण है दृष्टि का न बदलना। दृष्टि न बदलने का कारण है वृत्ति का न बदलना। दृष्टि बदल जाए तो सृष्टि भी बदल जाए। आजकल सभी बच्चों के प्रति विशेष इशारा परमात्मा का यही है कि अपनी दृष्टि को बदलो, साक्षात्कार मूर्त बनो। देखने वाले ऐसे अनुभव करें कि ये नैन नहीं, लेकिन यह एक जादू की डिबिया है। नैन साक्षात्कार के साधन बन जाए।
एक बहुत ऊंची स्टेज है, क्योंकि जो कुछ वृत्तियों में हमारी चलता है, फाउंडेशन तो वृत्ति ही है, और वृत्ति बनती है बार बार कोई चीज़ का चिंतन करने से।
जी। जी।
बार बार वही संकल्प चलते रहते हैं। जैसे जब वृत्ताकार कोई चीज़ बनाते हैं ना, ऐसे गोल गोल,
जी।
तो उसमें घूमते रहते हैं।
हम्म, हम्म।
तो जो संकल्प बार बार रिपीट किए जाते हैं, रिवाइज किए जाते हैं, उन्हीं संकल्पों के आधार से हमारा दृष्टिकोण बन जाता है। वृत्तियाँ कहते हैं उनको।
जी।
और वो वृत्तियाँ जो अंदर बैठ गई, बन गई, उनके आधार से हमारी दृष्टि काम करती है।
हम्म, हम्म।
कोई व्यक्ति को हम देखेंगे, अगर वृत्ति में अंदर से कोई ऐसी बात आपके प्रति हमारे अंदर नोट हुई है, उस पर सोचा हुआ है, तो जब सामने आएंगे तो दृष्टि भले कैसी भी हो, मुस्कुराएंगे भी, बात भी करेंगे, लेकिन वृत्ति के अंदर जो है उसका कई बार दृष्टि द्वारा लोगों को, सामने वाले को पता चल जाता है कि ऊपर ऊपर से तो बड़े मीठे लग रहे हैं, लेकिन अंदर से कुछ और है इनके अंदर।
हम्म। जी।
ऊपर से तो बड़े अच्छे दिख रहे हैं, लेकिन अंदर कुछ भावनाओं में अलग है। तो वाइब्रेशन व्यक्ति कैच करता है। आजकल की दुनिया में बहुत कई सेंसिटिव हैं, आपके सामने आते ही आपके अंदर के मनोभावों को जान जाते हैं।
जी।
इसलिए परमात्मा हमारा ध्यान खिंचवाते हैं, बच्चे साक्षात्कार मूर्त बनना है, तुम्हारे से दिव्यता का साक्षात्कार हो। इसके लिए बहुत काल से अपनी वृत्तियों को बड़ा शांत, शुद्ध, पवित्र बनाओ, चंचलता खत्म करो। जो देह अभिमान की चंचलता है, देह के बारे में सोचना, विचार करना, उनका वर्णन करना, यही चंचलता है।
हम्म। हम्म।
इस चंचलता को चेंज करके आत्मा शुद्ध है, पवित्र है, नाटक के अंदर खेल खेलने के लिए आई, ऐसा चिंतन करो। तो इससे वृत्ति बहुत शुद्ध हो जाएगी और वृत्ति शुद्ध हो जाएगी तो दृष्टि से आने वालों को अच्छे अनुभव होंगे, वही साक्षात्कार है।
हम्म। तो जब आज की दुनिया में अंदर कोई कुछ और है और बाहर से कुछ और है, यानी अंदर तो कुछ अलग भाव चल रहा है, लेकिन जब सामने आता है व्यक्ति तो कई बारी दृष्टि से भी पता नहीं चलता कि उसके मन में कुछ और है।
इसी के लिए हमको परमात्मा ने बहुत अच्छी विधि बताई है कि अपने परखने की शक्ति को बढ़ाओ।
जी। हम्म।
जितना आपके संकल्प बहुत शांत, धैर्यवत होंगे, उतना आप सामने वाले व्यक्ति के मनोभावों को समझ सकोगे, संकल्पों को भी कैच कर सकोगे।
जी जी। हम्म।
इसके लिए बहुत अच्छा अभ्यास चाहिए।
जी।
अगर हमारे संकल्पों में हलचल है, अंदर की वृत्तियों में हलचल है, तो हम नहीं कैच कर पाते हैं।
हाँ जी।
तो हम समझते हैं ये बहुत अच्छा है, लेकिन अंदर उसके और है, बाहर से रूप और है।
बहुत देर के बाद पता चलता है।
बहुत देर के बाद तो धोखा मिलेगा।
जी।
जहाँ आज व्यक्ति धोखा खा रहा है, उसका एक मूल कारण तो यही है, सबसे पहला, कि व्यक्ति सामने वाले व्यक्ति की बातों से उसको पहचान नहीं पा रहा है।
हम्म। हम्म।
वो इतनी मीठी मीठी बातें करेगा जैसे अपना ही है, इतना प्यार देगा, इतना स्नेह देगा, ऑफर करेगा कोई चीज़ की, और फिर बाद में अंदर ही अंदर कुछ और करके चला जाए, नुकसान करके चला जाए।
बिल्कुल। जी जी।
अब इस ठगी की दुनिया में बचने के लिए हमारी मनोवृत्तियों को बड़ा शांत, शुद्ध, पवित्र रखना पड़ेगा।
हाँ जी।
हलचल वाली वृत्तियां नहीं चाहिए। जितना जिसने एकाग्रता का अभ्यास किया है, साइलेंस की शक्ति को जिसने बढ़ाया है, वो कहीं धोखा नहीं खा सकता है, क्योंकि वो परख लेगा फट से।
हम्म।
इसके लिए मन की साइलेंस की शक्ति को बढ़ाना पड़ेगा।
फिर सब परमात्मा कहते हैं कि देखने वाले ऐसे अनुभव करें कि यह नैन नहीं लेकिन यह एक जादू की डिब्बिया है। जैसे जादू की डिब्बी में भिन्न भिन्न नज़ारे देखते हैं, वैसे आपके नैनों में दिव्य रंगत देखें। फिर सब जादू की डिब्बी से क्या अभिप्राय है?
ऐसा है कि दुनिया में जादूगर जो होते हैं, वो कोई ना कोई ऐसा चमत्कार दिखाते हैं, हाथ की सफाई के आधार से ही दिखाते हैं, कोई सिद्धि भी प्राप्त होती होगी, लेकिन वो जादूगर कभी-कभी किसी के ऊपर ऐसा कपड़ा डालते हैं तो वो व्यक्ति गुम हो जाता है।
जी। जी। जी।
कभी कोई रूप बदल जाता है, कभी कोई रूप। मान लो आपने उनको फल दिया तो फल को ऐसे लेंगे और ऐसे उछालेंगे और ऐसे वो रूप बदल करके दूसरा रूप आ जाएगा।
जी।
तो कई रूपों में जादूगर हाथ की सफाई से बदल परिवर्तन करके दिखा देते लोग और वो वाह वाह करते हैं सब।
जी, जी, जी।
परमात्मा कहते हैं तुम बच्चे अगर बार बार आत्मिक स्थिति का अभ्यास करते हो तो आपके नयनों से कई प्रकार के दृश्यों का लोगों को अनुभव होगा जो अंदर चलता रहता है, अंदर वृत्तियों में ज्ञान योग रख भरा हुआ है।
जी। हम्म। जी।
तो जब हम किसी को ऐसे दृष्टि देंगे, देखेंगे, तो उसको कभी हमारे स्नेह की मूर्त दिखाई देगी, कभी शक्ति की मूर्त दिखाई देगी। कईयों को ऐसे अनुभव होते हैं जब हम Meditation करते हैं, कराते हैं सभा के बीच में, तो दृष्टि ऐसे देते हैं, दृष्टि की लेन देन होती है हमारे Meditation में।
जी।
हम आँख बंद करके Meditation नहीं करते, आँख खुली होती है, तो इन आँखों से ही उनको लगता है कि जैसे ये शरीर गुम हो गया, है ही नहीं कुछ।
जी।
या कभी लाइट का शरीर दिखाई देता है, कभी इसके अंदर बाबा दा, बाप दादा की छवि दिखाई देने लगती है।
जी।
कभी हम जैसे दादियों के स्नेह में खोते हैं, उनकी पालना ली हुई है, उनको हम याद करते हैं, तो ये रूप गुम होकर के वो रूप दिखाई देने लगता है। तो जैसे नयन जादू की डिब्बी बन गए, है नहीं प्रैक्टिकल नहीं, लेकिन एक जैसे जादू की तरह आत्माएं सामने से अनुभव कर रही हैं हमारी आंतरिक स्थिति को।
जी। जी, जी। हम्म।
वो ऐसे लगता है कि जैसे मैंने इनको इस रूप में देखा, और बड़े अच्छे अच्छे अनुभव लोग करते हैं।
हम्म।
तो जितना हमारा अभ्यास होता है, करना अभ्यास, जादू कोई दिखाने की चीज़ हमारी नहीं है, लेकिन हम आत्मिक स्थिति का जितना अभ्यास करते हैं, जितना हम बाबा के परमात्मा के प्यार में खो जाते हैं, तो ये नयन ही एक जादू की तरह लोगों को भिन्न भिन्न अनुभव कराते हैं।
जी। हाँ जी। हम्म।
वो दृष्टि अगर ले रहे हैं, ध्यान से योग कर रहे हैं, तो उनका योग लग जाएगा, मन एकाग्र हो जाएगा।
बहुत सुंदर है सब।
वो कभी परमधाम घर का अनुभव कर लेंगे, कभी सूक्ष्म लोक का अनुभव कर लेंगे, कभी देवताओं की दुनिया में ऐसे लगेगा इनके नयनों में तो देवताएं बसे हुए हैं, वो द, वो देवताई सृष्टि दिखाई दे रही है।
हम्म। हम्म।
कभी पूज्य स्वरूप में देखेंगे तो देवी बैठी है, तो देवता बैठे हैं, कितने इनकी पूजा हो रही है, कितने पूज्य आत्माएं।
हम्म।
तो सामने वाली आत्मा को हमारे स्थिति के आधार से, अंदर की वृत्तियों के आधार से, इस दृष्टि के द्वारा कई अच्छे अच्छे अनुभव हो जाते हैं।
हम्म, और
इसको ही कहते हैं ये नयन जो है वो जादू की डिब्बी बन जाते
और देखा भी गया भाई साहब, अ, भक्ति में भी दर्शन का बहुत महत्व है।
हैं। जी,
कुछ देवी के दर्शन करते हैं तो आत्मा तृप्त हो जाती है।
वो कुछ सेकंड के दर्शन के लिए कितनी मेहनत करते हैं, उसके लिए घंटों, कई कई दिन तक भी कई लोग लाइन में खड़े रहते हैं।
जी। बिल्कुल।
और दर्शन कितनी देर का होता है, दो मिनट तीन मिनट तो छोड़ो, कई बार तो कुछ सेकंड में ही धक्का दे के आगे बढ़ा देते हैं।
हम्म। हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
देवी के दर्शन किया या नहीं, लेकिन वो थोड़ा समय झलक देखता है तो भी प्रसन्न हो जाता है कि हमने देवी जी के दर्शन कर लिए, आत्मा तृप्त हो जाती है।
हम्म। बिल्कुल। जी।
तो वो दर्शन तो दृष्टि से किया ना, और दृष्टि से देखा, मूर्ति को देखा, लेकिन उसके जो वाइब्रेशन है, जो उसमें शक्ति है, उसके आधार से वो आत्मा भरपूर प्रसन्न, उसकी कई मनोकामनाएं पूरी हो जाती।
बिल्कुल। जी।
तो ये महत्व तो इस समय तपस्या के आधार से हमने अपनी स्थिति जब इतनी ऊंची बनाई है, तो भक्ति काल के अंदर भक्तों की मनोकामनाएं पूर्ण करने वाली मूर्तियां भी बन गई।
जी, जी, जी।
साकार में किसी ने तो अभ्यास किया होगा, तब तो उनके आधार से इतने भक्तों की लाइन लगती है, इतनी आत्माएं तृप्त होती हैं, अच्छे अच्छे अनुभव करती हैं, उनकी मनोकामनाएं पूरी होती हैं।
बिल्कुल सही बात है। बहुत सुंदर भाई साहब, आज हमने बहुत कुछ दृष्टि के बारे में जाना और आपने भी बहुत सुंदर एग्जाम्पल्स के थ्रू हमें दृष्टि के महत्व को भी समझाया। भाई साहब आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दर्शकों, आज ईश्वरीय महावाक्यों द्वारा हमने समझा कि जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि, और यदि हम संपूर्ण सृष्टि को बदलना चाहते हैं तो उसके लिए हमें अपनी दृष्टि को अलौकिक, दिव्य और आत्मिक बनाना होगा। और हमारी दृष्टि पर प्रभाव पड़ता है हमारी वृत्ति का, और यदि हम अपनी वृत्तियों को बदल देते हैं तो न केवल सृष्टि बदल जाएगी, परंतु हमारे द्वारा, हमारे नैनों द्वारा अनेकों को साक्षात्कार भी होंगे। दर्शकों, अगले एपिसोड में हम इन्हीं महावाक्यों को और आगे बढ़ाएंगे। तब तक के लिए Omshanti.
मुख्य सार, दृष्टि ठीक रखने के लिए जहां देखो जिसे भी देखो आत्मिक स्वरूप ही देखो। सृष्टि बदलने का कारण है दृष्टि, दृष्टि न बदलने का कारण है वृत्ति। वृत्ति देह अभिमान व चंचल न हो। यथार्थ दृष्टि अर्थात देही को देखना, ना कि देह को।